हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करते हैं Multidimensional Array के प्रोसेसिंग की। देखिए Multidimensional Array क्या होता है ये हम लोग लास्ट वीडियो लेक्चर में देख, देख चुके हैं। आज उसके हम प्रोसेसिंग की बात करते हैं कि उस पर हम डिफरेंट ऑपरेशन कैसे परफॉर्म कर सकते हैं। तो सिंपली देखिए इसमें होता क्या है कि Multidimensional Array में जो प्रोसेसिंग होती है वो भी सिंगल डायमेंशनल Array की तरह ही होती है, वन डायमेंशनल Array की तरह ही होती है, on element by element basis पे। हालांकि इसमें कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती हैं, जैसे कि जब आप किसी Multidimensional Array को पास कर रहे हो किसी फंक्शन को, तो क्या करना होगा, the formal argument declaration within the function definition must include explicit size specification in all of the subscript position except the first. This size specification must be consistent with the corresponding size specification in the calling program. <clears throat> The first subscript position may be written as an empty pair of square brackets as with a one-dimensional array. The corresponding function prototypes must be written in the same manner. तो जब आप किसी Multidimensional Array को पास कर रहे हैं किसी फंक्शन को, तो आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ेंगी। अब इसको समझने के लिए हम क्या करते हैं, एक प्रोग्राम हम डिस्कस करते हैं आपके साथ में, तो उसमें आपको क्लियर हो जाएगा कि Multidimensional Array को कैसे पास करते हैं और उसमें हमें कौन सी चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेंगी। ठीक है, तो मान लीजिए कि suppose we want to read two tables of integers into the computer and calculate the sum of the corresponding element. मतलब मान लीजिए हमारे पास दो टेबल है, एक टेबल ए है, एक टेबल बी है। हमें क्या करना है, इसके और इसके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को रीड करना है और उसको सम कर देना है। यानी हमें इस तरह जैसे सम करके तीसरी टेबल सी में लिख देना है, यानी C I J is equal to हमें लिख देना है ए आई जे और प्लस बी आई जे। ये काम हमको करना है। ठीक है, अब इसमें क्या होगा, and display the new table containing these sums. अब इसमें क्या होगा कि we will assume that all of the tables contain the same number of rows and column not exceeding 20 rows and 30 column. तो हमने कहा कि लेट ए, बी और सी, ये जो तीनों टेबल है हमारी, ठीक है, इसमें हमने कहा कि साहब 20 रो है और 30 कॉलम्स है। ठीक है, अब इसमें क्या होगा कि इसमें जो हम वेरिएबल यूज़ करेंगे आगे अपने प्रोग्राम में, वो हम ये यूज़ करेंगे। मान लीजिए हमने कहा एन रोज, ये वेरिएबल यूज करेंगे। ये क्या बताएगा, an integer variable indicating the actual number of rows in each table. ये इंटीजर वेरिएबल होगा जो एक्चुअल नंबर ऑफ रोज बताएगा हर टेबल में। फिर हम ऐसे लिखेंगे एन कॉलम्स, ये भी इंटीजर वेरिएबल होगा, ये एक्चुअल नंबर ऑफ कॉलम बताएगा हर टेबल में। फिर हमने कहा रो, ये इंटीजर काउंटर होगा that indicates the row number, ठीक। और फिर हमने कहा कॉलम, ये भी आपका इंटीजर काउंटर होगा that indicates the column number. In variables का हम यूज करेंगे आगे अपने प्रोग्राम में। अब इसमें क्या होगा कि the program will be modularized by writing separate functions to read an array, calculate the sum of the array elements and display an array, ठीक है। अब इस पूरे फंक्शन को हम मॉडुलराइज, मतलब पूरा फंक्शन, अगर मान लीजिए हमारा पूरा प्रोग्राम ये है, ठीक है, ये अगर हमारा प्रोग्राम है तो इसको हम मॉड्यूलर फॉर्म में डेवलप करेंगे। उसमें एक मॉड्यूल होगा हमारा जो क्या करेगा, array को रीड करेगा, दूसरा मॉड्यूल कैलकुलेट करेगा सम ऑफ द array को, और तीसरा मॉड्यूल जो है वो डिस्प्ले करेगा, ठीक। तो यानी कि इस मॉड्यूल का नाम मान लीजिए हमने रख दिया रीड इनपुट, ये फंक्शन हो गया रीड इनपुट। दूसरा हो गया कंप्यूट सम्स, इसका नाम हमने रख दिया कंप्यूट सम्स, और इस तीसरा जो है इसका हमने रख दिया राइट आउटपुट। तो इस प्रोग्राम को हम तीन फंक्शन में हमने डिवाइड कर दिया, तीन मॉड्यूल्स में। अब वन बाय वन करके हम इसको जो है इस तरह मॉड्यूलर मॉड्यूल्स को यूज करके पूरे प्रोग्राम को लिखते हैं। अब देखिए जब इसमें आप प्रोग्राम लिखना शुरू करेंगे तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले हमने लिखा कमेंट लाइन लिख दिया हमने कि ये प्रोग्राम क्या करता है। तो हमने लिखा calculate the sum of the element, calculate the sum of the elements in two tables of, in two tables of integers, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमने लिखा hash include S T D I O dot H, ये हेडर फाइल इंक्लूड कर ली। फिर हमने कहा कि यहाँ पे हमने डिफाइन, यहाँ हमने लिखा मैक्स रोज ट्वेंटी, ये हमने कर दिया मैक्स रोज ट्वेंटी। फिर हमने कहा डिफाइन यहाँ हमने लिखा मैक्स कॉलम्स, मैक्स कॉलम्स 30, ये हमने यहाँ डिफाइन कर दिया। अब उसके बाद जो तीनों फंक्शन यूज़ होने हैं उसको हम यहाँ पे डिक्लेयर कर देते हैं। ठीक, तो सबसे पहले हमने लिखा वॉइड, फंक्शन का नाम लिखा रीड इनपुट, रीड इनपुट, और इसमें जो हमने आर्गूमेंट्स दिए हमने लिखा इंटीजर ए और यहाँ लिख दिया मैक्स कॉलम्स, मैक्स कॉलम्स। ठीक, फिर हमने लिखा इंटीजर एन रोज, फिर हमने लिख दिया इंटीजर एन कॉलम्स। ठीक है, इस तरह, इस तरह ये फंक्शन डिक्लेयर कर दिया। फिर सम करने के लिए तो फिर हमने दूसरा फंक्शन लिखा वॉइड, यहाँ लिखा कंप्यूट सम्स। अब इसके जो आर्गुमेंट हो जाएँगे, पहले हमने कहा इंटीजर ए मैक्स कॉलम्स, ये हो गया पहला। फिर दूसरा हमने लिखा इंटीजर बी, ये फिर हो गया मैक्स कॉलम्स, और फिर तीसरा हो गया इंटीजर सी, फिर ये हो गया आपका मैक्स कॉलम्स। इसके अलावा आपको ज़रूरत पड़ेगी इंटीजर एन रो, आपने लिखा इंटीजर एन रोज और इंटीजर एन कॉलम्स, ब्रैकेट बंद, ये। ठीक है, तो ये दूसरा फंक्शन डिक्लेयर हो गया यहाँ पे। अब तीसरा राइट वाला, तो तीसरा आपने डिक्लेयर किया यहाँ वॉइड, यहाँ आपने फंक्शन का नाम लिखा राइट आउटपुट, इसमें इंटीजर सी मैक्स कॉलम्स, फिर हो गया आपका इंटीजर एन रोज और फिर हो गया इंटीजर एन कॉलम्स।
ठीक है, अब इसमें क्या होगा कि अब आप फंक्शन जब शुरू करेंगे तो मान लीजिए आपने लिखा मेन, ठीक है, मेन में आपने क्या किया, सबसे पहले आप यहाँ पे डिक्लेयर किया आपने integer n rows comma n columns, ठीक। अब यहाँ पे array को डिफाइन करेंगे तो यहाँ हमने लिखा array डेफिनीशंस, ठीक। अब array डेफिनेशन में आप यहाँ पे डिक्लेयर कर दीजिए, एक हो गया आपका इंटीजर ए, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे आपको रोज और कॉलम लिखना पड़ेगा, तो यहाँ पे एम्प्टी से नहीं काम चलेगा, यहाँ आपको लिखना पड़ेगा मैक्स रोज और मैक्स कॉलम, ये हो गया। फिर दूसरी array डिफाइन कीजिए यहाँ पे बी, इसको भी इसी तरह लिखेंगे max row max column, max rows और मैक्स कॉलम्स, और फिर तीसरी array डिक्लेयर डिफाइन करेंगे सी मैक्स रो और मैक्स कॉलम्स। ये आपने डिफाइन कर दिया यहाँ पे array को। अब यहाँ पे हमने लिखा printf how many rows, how many rows, ठीक है। अब रोज की जो जितनी भी रोज की ज़रूरत है, यहाँ आपने परसेंटेज डी डिक्लेयर किया और इसको एम परसेंट एन रोज कर दिया, एन रोज, तो ये नंबर ऑफ रोज आपने एंटर कर दिया। उसके बाद नेक्स्ट चलिए, तो हाउ मेनी कॉलम्स, ठीक है। तो फिर आपने यहाँ लिखा printf how many columns, ठीक है। तो यहाँ स्कैनएफ करेंगे परसेंटेज डी एम परसेंट, ये हो जाएगा एन कॉलम्स, एन कॉलम्स, ठीक है। अब उसके बाद क्या करिए कि आपने यहाँ पे प्रिंटफ किया, यहाँ आपने लिखा फर्स्ट टेबल, तो मान लीजिए प्रिंट एफ स्लैश एन, आपने यहाँ लिखा फर्स्ट टेबल, फर्स्ट टेबल, ठीक है, स्लैश एन कोट्स क्लोज। और यहाँ पे अब टेबल एंट्री करने के लिए आपने रीड इनपुट फंक्शन कॉल किया, रीड इनपुट फंक्शन कॉल किया किसके लिए आपने, ए एरे के लिए, और कितनी रोज के लिए, तो एन रोज के लिए और एन कॉलम्स के लिए। तो ये पहली एरे के लिए हो गया। सेम चीज फिर आप दूसरी टेबल के लिए, तो आपने कहा print F slash N second table, second table slash N, ये फिर से आप यही फंक्शन कॉल करेंगे रीड इनपुट, अब हो जाएगा बी, और कितने रोज, कितने एन रोज और एन कॉलम्स के लिए, ठीक। अब जब ये दोनों टेबल एंटर हो जाएगी तो हमें क्या करना है, सम कैलकुलेट करना है। तो अब हम कंप्यूट सम कॉल करेंगे, compute sums function, compute sums function call करेंगे किसके लिए, इनपुट दे देंगे ए, आर्गुमेंट दे देंगे A B C N rows और एन कॉलम्स के लिए, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ऐड होके आ जाएंगे। और फिर हमें इनको आउटपुट भी करना है, तो फिर हम यहाँ करेंगे प्रिंट एफ स्लैश एन, मान लीजिए स्लैश एन हमने लिखा sum of the elements, sum of the elements, ये आ जाएगा slash N slash N quotes closed ये। और यहाँ पे फिर हम आउट तीसरा फंक्शन कॉल करेंगे राइट आउटपुट, राइट आउटपुट ये किसके लिए कॉल करेंगे, सी के लिए, और एन रोज दे देंगे और एन कॉलम्स पास कर देंगे, ठीक। तो यहाँ पे ये पूरा फंक्शन जो है, पूरा प्रोग्राम हमारा लिख गया। और अब इसमें जो ना हमने तीनों फंक्शन यूज किए हैं, रीड इनपुट, कंप्यूट सम्स और राइट आउटपुट, ठीक है। अभी उनका डेफिनेशन बाकी है, तो उनको भी वन बाय वन करके हम डिफाइन करेंगे। तो क्या होगा कि हमारा फ-, पूरा प्रोग्राम जो है एक बार में एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो अभी इसको हम यहाँ तक आप इसकी वर्किंग समझ लीजिए, इसको अभी हम यहीं पे इस लेक्चर को एंड कर रहे हैं। अब इसके जो तीनों फंक्शन है इसको हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो इसको चाहे तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, इसी के बाद हम कंटिन्यू करेंगे। तो इसको आप जो है अपने पास सेव करके रखिएगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि to be continued in next lecture. तो आई होप कि आपको मल्टी डायमेंशनल की प्रोसेसिंग जो है उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। यहाँ तक ये जो प्रोग्राम बनाया है ये भी क्लियर हो गया होगा। अब इसमें जो तीनों फंक्शन है उसको डिफाइन करना है और फिर प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के बाद क्या रिजल्ट आएगा उसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो आई होप कि आपको वीडियो कंटेंट पसंद आया होगा। अगर वीडियो कंटेंट पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.